Hello students, next देखेंगे मिसलेनियस क्वेश्चन नंबर 9 क्या कह रहा है। तो एक बार मुझे आपको बतानी है कि कमेंट्स में बहुत सारे स्टूडेंट्स जो कह रहे हैं कि सर लास्ट वाले क्वेश्चन का आंसर गलत है, तो वो गलत नहीं है, लास्ट वाले क्वेश्चन में अपन ने बस रैशनलाइज नहीं किया, तो रैशनलाइज आप कर लेना, नीचे रूट के 5 है तो ऊपर नीचे रूट फाइव रूट फाइव से मल्टीप्लाई कर लेना, रैशनलाइज आप खुद कर लेना, मैंने उसका रैशनलाइज नहीं करा, एज इट इज आंसर छोड़ दिया, तो आप उसका रैशनलाइज कर लेना, सही है वो आंसर, ठीक है। चलो नाइन्थ वाले पे देखते हैं। देखो क्या कह रहा है, cos x equals to minus one by three and x is in third quadrant। अब आपको पता है थर्ड क्वाड्रेंट का होता है A B C, third quadrant यहाँ होता है। थर्ड क्वाड्रेंट कहाँ से शुरू होगा, पाई से शुरू होगा, थ्री पाई बाय टू से चलेगा। तो cos x जो है वो माइनस वन बाय थ्री है, ठीक है, and x in third quadrant, ठीक है। सो थर्ड क्वाड्रेंट का मतलब हो गया x लाई कर रहा है आपके पास इस तरीके की लिमिट से, ठीक है। और इस लिमिट में अगर मेरे पास cos दे रखा है मेरे को, है ना, तो मैं डायरेक्टली इससे साइन निकाल सकता हूँ क्या, फर्स्ट ऑफ ऑल, ठीक है। मुझे बताओ इसमें sin x क्या होगा, ए एस टी, साइन क्या होगा, sin x is negative होगा in third quadrant. First thing मेरी ये सुनना, क्यों कर रहा हूं ऐसा, सुनो। sin x का फॉर्मूला होता है one minus sine square x, यही होता है वो sine square x plus cos square x plus one वाले तरीके से, one minus minus one by three का whole square, one upon nine, LCM लेंगे, आ, कितना हो जाएगा ये वन अपॉन नाइन है, नाइन में से वन गया eight by nine, two root two upon three, ठीक है, प्लस माइनस की बात कर रहा हूँ, आ गया समझ में, ठीक है सर। वैसे इसकी जरूरत नहीं थी है ना, cos x मुझे डायरेक्टली दे ही रखा है तो मैं डायरेक्टली भी निकाल सकता था, sin x बाई टू तो उससे भी निकल जाता ना, तो रहने दो, ये रहने दो, फालतू टाइम वेस्टिंग हो गया, हटा दो इसको। चलो हाँ, मैं जो लिमिट बोल रहा था, अगर मुझे x बाई टू में लिमिट चेंज करनी है तो मुझे इसको pi by two x by two करना पड़ेगा और थ्री पाई बाय फोर करना पड़ेगा। अब आपको पता है, थोड़ा सा ध्यान देना, थ्री पाई बाय फोर क्या होता है, थ्री पाई बाय फोर होता है वन थर्टी फाइव के आसपास, है ना, तो और ये है नाइनटी, यानी x बाई टू जो है वो नाइनटी से वन थर्टी फाइव के बीच में लाया करेगा, नाइनटी से वन थर्टी फाइव यानी कि सेकंड क्वाड्रेंट। कौन सा क्वाड्रेंट हुआ ये, सेकंड क्वाड्रेंट हुआ ये, है ना, ठीक है सर। अब ये जो आपका सेकंड क्वाड्रेंट है, सेकंड क्वाड्रेंट में ए एस साइन पॉजिटिव है, बाकी सब नेगेटिव है, तो sine x by two is positive.
and cos x by two and tan x by two is negative होंगे भैया इस क्वाड्रेंट में, ये समझ लेना आप फर्स्ट थिंग तो, ठीक है। फॉर्मूला बनाओ, फॉर्मूला क्या था अपने पास भैया? सर फॉर्मूला था हमारे पास cos two x equals to two cos square x minus one. इससे अगर मैं छेड़खानी करता हूँ, यहाँ टू लगाता हूँ, यहाँ टू लगाता हूँ एंड माइनस वन को उधर लेके जाता हूँ, तो cos x plus one divide में टू करता हूँ तो मेरे पास यहाँ केवल क्या बच जाएगा, cos square x by two बच जाएगा, जो मुझे फाइंड करना है। अब cos x की वैल्यू मेरे पास है पहले से given, minus one by three put कर दो, वन बाय टू, ठीक है सर। एलसीएम लूंगा मैं, कितना आ जाएगा, minus one plus three upon three into two, three में से वन गया two by three into two, two से टू चला गया, cos square x by two बच गया, and what we get one by root three, अगर हम स्क्वायर हटाते हैं तो प्लस माइनस में। अभी मैंने बताया cos x by two negative होगा, तो इसका मतलब हमें cos x by two क्या लेना है, negative one by root three लेना है। क्या लेना, negative one by root three. इसको आप रैशनलाइज कर सकते हो root three upon root three, तो कितना बन जाएगा ये, माइनस का रूट थ्री अपॉन थ्री बन जाएगी ये वैल्यू। ऐसे वो आंसर लास्ट वाला जो था ना क्वेश्चन नंबर एट जिसमें कमेंट्स आ रहे थे कि सर गलत आंसर वो गलत नहीं, वो रैशनलाइज नहीं किया है बस वहां पे, ठीक है, वो आप सेल्फ कर लेना। मैंने जल्दी जल्दी में बस ऐसे ही एंड कर दिया पूरा वीडियो। तो देखो क्या किया अपन ने, सही आ रहा है एकदम मामला। थ्री नीचे डिनोमिनेटर में थ्री हो गया आपके पास, थ्री में से वन गया टू बच गया आपके पास, और ये थ्री और ये नीचे टू, फिर ये टू से टू कट गया, one by three like that, okay. अब देखो ये आपके पास आ गई वैल्यू। अब दूसरा वाला फॉर्मूला बनाते हैं अपन, यहाँ तक एक बार पॉज कर कॉपी करेंगे फर्स्ट वाला पॉइंट है ना। सेकंड देखो, सेकंड फॉर्मूला क्या है हमारे पास भैया, cos two x equals to one minus two sine square x. उधर भेजो उसको और फंक्शन को हाफ हाफ कर दो, इसको उधर भेजूंगा तो two sine square x by two equals to one minus cos x, ये कटने के बाद इस टू को अगर नीचे भेज देता हूं तो यहाँ से हट जाएगा ये। अब मुझे केवल डायरेक्टली यहाँ पे वैल्यू पुट करनी है किसकी, वन माइनस कॉस एक्स की। कॉस एक्स की वैल्यू कितनी है देखो मेरे पास माइनस वन बाय थ्री है, minus one by three divide में कितना two, one plus one by three LCM ले लो, थ्री और वन कितना हो गया four by three into two, two से कटा two time two by three, समझ गए, ठीक है। अगला देखो, अगर मुझे केवल साइन एक्स बाय टू लिखना है तो प्लस माइनस मुझे क्या लिखना पड़ेगा, रूट टू बाय थ्री लिखना पड़ेगा। इसको मैं रैशनलाइज कर सकता हूँ और मैंने अभी पीछे बताया था आपको साइन एक्स जो रहेगा वो पॉजिटिव रहेगा, है ना, तो हम केवल पॉजिटिव वैल्यू लेंगे इसमें से, साइन एक्स बाय टू की हम पॉजिटिव वैल्यू लेंगे root two upon root three. Rationalise कर सकते हो आप इसको, root three upon root three से मल्टीप्लाई करके ऊपर रूट सिक्स हो जाएगा, नीचे थ्री बच जाएगा, समझ गए। सेकंड वैल्यू आ गई। थर्ड वैल्यू देखो, Tan x by two, tan x by two क्या होता है, sine x by two upon cos x by two. Sine x by two की वैल्यू कितनी है, root three, root six upon root three, और कॉस की वैल्यू कितनी है आपके पास पीछे, minus root three upon three, minus root three upon three. Solve करो इसको, root three root six upon three into minus चल रहा है थ्री अपॉन रूट थ्री, ये दोनों कैंसिल आउट हो गए, ठीक है सर। अब देखो आप फोकस करना, रूट सिक्स का मतलब क्या था हमारे पास, root two into root three, यही तो था, और एक रूट थ्री से ये कट जाएगा आपके पास, तो फाइनली आप देखोगे टेन एक्स बाई टू की वैल्यू माइनस रूट टू आएगी आपके पास। आया कुछ समझ में? तो तीनों वैल्यूज निकाल दी मैंने। साइन एक्स बाई टू की वैल्यू है minus root six upon three, और कॉस एक्स बाई टू की वैल्यू है हमारे पास minus root three by three, ये रही टेन की साइन की और इसकी है ना, एक सेकंड इसके देख लेता हूँ, minus root three upon three सही है, ठीक है। ये हो गया कंप्लीट क्वेश्चन नंबर नाइन्थ है ना। लास्ट देखेंगे क्वेश्चन टेंथ नेक्स्ट स्लाइड में।